हेलो my viewers, कैसे हो आप सब? तो आज मैं आप सबों के लिए लेके आई हूँ, एक्चुअली डिमांड पे लेके आई हूँ kitchen hack's. तो चलिए देखते हैं। तो आप सभी यूज करते होंगे इडली में, चटनी में, बहुत सारी चीज़ों में करी लीव्स। जी हाँ, मीठी नीम। पर कई बार ऐसा होता है ना कि हमें टाइम पे मिलता नहीं है, तो इसे स्टोर कैसे करें, ये देखिए। एक एयर टाइट डब्बे में मैंने इसके लीव्स को रख लिया है और इसे आप फ्रिज में रख दीजिए, जब चाहे यूज कीजिए और फिर एयर टाइट में रख दीजिए। ये आपका पंद्रह बीस दिन, तीस दिन आराम से चलेगा। इसे आप अंधेरे में ड्राई करके भी रख सकते हैं और इसे भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है मसाले। जी हाँ, जब हम कहीं जल्दी में होते हैं तो मसालों की बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो एक दो दिन के लिए तो आप ऐसे स्टोर करके रख सकते हैं। लहसुन, अदरक, मिर्ची पेस्ट बना करके एयर टाइट डब्बे में रख दिए। मैं जिसकी बात कर रही हूँ वो है किचन का राजा। जी हाँ, आलू। हम सभी के यहाँ आलूओं की इतनी वैरायटीज बनती है कि हर लेडीज को कम से कम दस आइटम पता होगा आलू के बारे में। आलू का भरता, आलू की सब्जी, आलू का भुंजिया, वॉट एवर। तो आलू आप हमेशा बॉयल करके रखा कीजिए, इससे आपको बहुत मदद मिलेगी। अब चलते हैं मसालों की ओर। कई बार ऐसा होता है ना कि घर में कोई गेस्ट आ गए और मुझे जल्दी जल्दी बहुत कुछ बनाना है, या आप वर्किंग वुमेन हैं, तो उसके लिए ये रही एक ट्रिक। आप मसालों को भून कर रख सकते हैं और जब भी आपका चाहे ग्रेवी वाली सब्जी बनानी हो, पनीर मसाला बनाना हो या कोई भी मसालेदार सब्जी बनानी हो, बस ये मसाला यूज कीजिए और आपका झटपट से सब्जी तैयार है। तो देख लीजिए, यहाँ मैंने ऑयल में डाल करके भून लिया है अच्छी तरीके से। अब उसके बाद इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी टर्मरिक, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा, गोलकी, ये सारे पाउडर डालकर थोड़ी सी मिर्ची पाउडर भी ऐड करूँगी और इसे डालकर अच्छे से भून दूँगी। तब तक भूनूँगी जब तक कि ऑयल छोड़ने न लग जाए। जी हाँ, आप चाहो तो नमक भी डाल करके रख सकते हो। इससे होगा क्या कि आपका लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा, काफ़ी दिन तक आप रख सकते हो इसे रेफ्रिजरेटर में। जी हाँ, आप अच्छे से एक कंटेनर में, टिफ़िन में, किसी भी चीज़ में इसे, ये देखिए, ऐसे पैक करके रख दो और जब चाहे बस निकालो और ये यूज कर लो। अब आते हैं धनिया की पत्ती पे। ठंडी के मौसम में तो ये आराम से मिल जाते हैं, पर प्रॉब्लम तब होती है जब गर्मियों का सीज़न आता है तो ये नहीं मिलते हैं और धनिया के बिना मज़ा नहीं आता यार। तो इसे आप कैसे स्टोर करके रखें, या तो आप इसे अच्छे से धो करके बारीक बारीक काट करके, और जैसे मैंने करी लीव्स रखना बताया आप वैसे भी रख सकते हैं, या फिर आप एक काम करें, इसे धो लें, धोकर एक टॉवेल पे अच्छे से सुखा लें। जी हाँ आगे मैं बताई हूँ कि कैसे सुखाना है। उसे सुखाकर अच्छे से और उसके बाद बारीक बारीक काट करके इसे ड्राई होने दें, लेकिन अंधेरे में या फिर सनलाइट ना पड़े ऐसी जगह पे। इसे ड्राई करके और उसके बाद जिप लॉक बैग में रखिए या फिर आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखिए और इसे यूज़ करते रहिए। आप इसे सालों भर यूज़ कीजिएगा, कुछ नहीं होगा। आपको पानी पूरी बनाना है, आपको सब्ज़ी में डालना है, आपको जैसे यूज़ करना है कीजिए, एंजॉय कीजिए। और अगर आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा। मैं आपके लिए बहुत सारे हैक्स लेकर आ रही हूँ। जी हाँ तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्चुअली जब मैंने स्कूल ज्वाइन किया, नहीं नहीं, पढ़ने के लिए नहीं, पढ़ाने के लिए, सीखने सिखाने के लिए, तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये हैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप भी ये कर सकते हैं, इस तरह से सब्जियों को कट करके और इसे स्टोर करके रखिए, जब ज़रूरत हो बस जल्दी से बना लीजिए। या फिर कैरेट को इसे आप इस तरह से कट करके अपने मनचाहे आकार में रेफ्रिजरेट करके रखिए और काफ़ी टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो थे मेरे कुछ बैकअप हैक्स। जी हाँ, किचन के बैकअप पॉइंट्स, Back-up hack's. मैं इसे बैकअप ही बोलती हूँ क्योंकि इसके बिना ना हमारी लाइफ थोड़ी सी उलझी सी हो जाती है, है ना। तो <laughs> जैसा कि आप लोगों ने देखा, अगर पसंद आया हो तो ठोको लाइक। तो चलिए कुछ और हैक्स देख लेते हैं। अब फुलके रोटियाँ नरम बने, और ये देखिए, ये मिल्क वाले जो बर्तन होते हैं ना, इन्हें धोने में काफ़ी टाइम जाता है। तो मैं क्या करती हूँ, इसी में मैंने आटा ले लिया और इसे हल्के हल्के पानी डाल के नरम ये से गूंद लूँगी, जैसे आप नॉर्मल रोटी के आटे गूंदते हैं। इससे क्या होगा कि ये जो मलाई और दूध बचा हुआ होता है ना, वो आपका आटा में मिल जाएगा और उससे आपके फुलके जो बनेंगे ना, बड़े नरम और सॉफ्ट बनेंगे और आपका पतीला भी इजली साफ़ हो जाएगा। आपको पानी में छोड़कर उसे थोड़ी देर सोख होने के लिए नहीं छोड़ना पड़ेगा, आप तुरंत उसे धो सकते हो। ये देखो, ऊपर से हल्का सा ऑयल ग्रीस करो तो आपके आटे कड़े भी नहीं होंगे। जी हाँ, तो चलिए, कैसा लगा आपको अब बताइएगा। और ये देखो, मैं यहाँ फुलके बना करके भी आपको दिखा रही हूँ, कितने अच्छे से बिल्कुल गेंद की तरह फूले फूले हुए फुलके तैयार होंगे। तो आपको कैसा लगा ये हैक देखिए और बताइए। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम बात करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि जल्दीबाजी में हमारी सब्जियां जल जाए या नमक उसमें बहुत ज़्यादा पड़ जाता है दाल में, सब्जियों में। उसके लिए क्या करें, एक तो आप घी डाल सकते हैं। जी हाँ, घी बहुत काम की चीज़ है। नहीं तो आप थोड़ा सा पनीर कद्दूकस कर दीजिए। अगर सूखी वाली सब्जियां, मैं दोनों सब्जियों के बारे में बताऊंगी, सूखी और तरी वाली।
सूखी सब्जियों में आप थोड़ा सा पनीर डाल सकते हैं अगर कम नमक है मतलब बहुत तेज़ नहीं हुआ हो तो। या नहीं तो ये देखिए मैंने बटर लिया, उसमें थोड़ा सा मैदा भुना और उसके बाद उसमें सब्जियों को मिला दीजिए, टेस्ट भी डेवलप हो गया और बस। या फिर आप पोटैटो ले सकते हैं, जी हाँ आलू, और इसे छिलकर काट लें कच्चे आलू को और तरी वाली सब्जियों में डाल करके 10-15 मिनट के लिए उसे धीमी आंच पर उबलने दें और बाद में आलूओं को निकाल लें, क्योंकि आपके सब्जियों के साथ मिक्स हो जाएगा ना तो फिर आपका तो हो गया। तो इसे निकाल लें बाद में। ये देखिए यहाँ मैंने आलूओं को साइड कर दिया है जिससे कि वो सभी में मिक्स मिक्सअप ना हो जाए, इसलिए। और बाद में मैं उसे निकाल लूँगी, आपके सामने ही निकालूँगी, आप देख लोगे। इससे क्या होगा, आलू जो होते हैं ना वो नमक एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो आपकी सब्जियाँ फेंकनी नहीं पड़ेंगी, आपको परेशानी नहीं होगी कि आप क्या करो, है ना। आप इजीली बस आलूओं को निकालो और सर्व करो, फिर देखो आपकी तो बल्ले बल्ले। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बहुत मेहनत कर रही हूँ, आई होप आपको पसंद आ रहा हो। सुहाना जी ये वीडियो खासकर आपके कहने पे बनाया है। सेकंड है टोमेटो, जी हाँ टमाटर, आलू। आप सूखी सब्जियों में भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं, मिर्ची ज़्यादा हो गई हो तो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ मैंने थोड़ी सी ऑयल में टोमेटो प्यूरी, जी हाँ टमाटर को पीस लिया है वो, और उबले हुए आलूओं को डाल दिया। जैसा कि मैंने आपको बताया था, उबले हुए आलू हमेशा रखिए, बहुत काम के होते हैं। और सूखी सब्जियों को भून लीजिए, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि कभी इसमें नमक भी ज़्यादा था। या फिर आप ब्रेड ज़रूर यूज कर सकते हैं, आजकल हम सभी के यहाँ ब्रेड होता है, तो ब्रेड का चूरा, कर्म, ब्रेड क्रम्स जिसे बोलते हैं, आप वो डाल दीजिए, या फिर तरी वाले में आप ब्रेड डालिए। लेकिन हाँ इसे ध्यान रखिएगा, इसे निकालना धीरे धीरे है क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाता है। या फिर आप आटे की लोई ले लें, एक रोटी के आटे बराबर लोई, और उसे भी सेंटर में डाल दें और धीमी आंच पे उसे उबलने दें, दस मिनट पंद्रह मिनट उबलने दें, वो सारे नमक को एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद आप सर्व कीजिए आराम से। आटे की लोई को किनारे कर दीजिए, वो नमक एब्जॉर्ब कर लेगा और बस आप आराम से सब्जियों को सर्व कर सकते हैं। तो कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर। आप दही भी यूज कर सकते हैं, हाँ अगर तीखा हुआ हो तो भी ये टेस्ट को भी इन्हेंस करेगा। दही आप डाल सकते हैं, तो दही को डाल करके, लेकिन हाँ धीमी आंच पर डालना, वरना सब्जी फटी फटी सी दिखेगी। धीमी आंच पर डालें और कंटिन्यू चलाते रहें।
आप लेमन भी डाल सकते हैं, पर लेमन तभी काम करेगा जब नमक बहुत ज़्यादा तेज ना हो, थोड़ा तेज हुआ हो। आप नमक ऐड कर लीजिए। ये सूखी सब्जियों के लिए भी है और तरी वाले सब्जियों के लिए भी है। लेमन ऐड कीजिए। अगर तीखा भी हो गया है तो भी आपके टेस्ट को इन्हेंस कर देगा और तीखापन को कम कर देगा। जी हाँ तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो हम यूज करते हैं मलाई। जी हाँ, क्रीम आप दूध के ऊपर से भी निकाल सकते हैं और बस इसे सब्जियों में मिला दें। कई सारी सब्जियों में तो वैसे भी रेस्टोरेंट में डलते हैं। जी हाँ, अब हम बात करते हैं अगर आपकी सब्जियां जल जाती हैं तो आप क्या करें। आप ऐड करें थोड़ा सा दूध। बस आपको ध्यान रखना है कि सब्जी बहुत ज़्यादा काली ना पड़ गई हो, और डालें और धीमी आंच पे इसे चला के थोड़ी देर पकने दें और उतार लें। आपका टेस्ट डबल हो जाएगा। जी हाँ, आप घी और दही भी डाल सकते हैं। तो अगर आपको पसंद आए तो आपको लाइक करना है। आगे देखिए, अगर कई बार ऐसा होता है कि चावल नीचे से जल जाते हैं और स्मेल आता है बहुत गंदा सा, उसके लिए क्या करें, चलिए देखते हैं। ये देखिए, यहाँ पे ऐसा कई बार होता है, सभी के यहाँ ये अक्सर हो जाता है ना कि ऐसे नीचे से चावल पकड़ लेते हैं, जल जाते हैं तो स्मेल आने लगता है। तो इसके लिए आप क्या करें, चावल जो ऊपर से अच्छे चावल हैं उन्हें आप निकाल कर अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें और ट्रांसफ़र करके ये जले हुए को डिस्कार्ड कर दें, फेंक दें। और अब इतने ही में अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। आगे देखिए, तो ब्रेड आप ले लें, ब्राउन ब्रेड है, आप ज़रूरी नहीं है कि ब्राउन ब्रेड लें, आप नॉर्मल ब्रेड भी ले सकते हैं। जी हाँ, ब्रेड को रख दें। अब आप बोलोगे ब्रेड मैंने नीचे क्यों नहीं डाला, क्योंकि फिर आप चावल नहीं निकाल पाओगे। जी हाँ, आगे देखिए, इसमें टू टेबल स्पून मिल्क ऐड कर दें और इसे ढक कर छोड़ दें। ऐसे डालें कि वो सिर्फ ब्रेड पर रहे, चावल पर ना जाए मिल्क। और इसे ढक कर थोड़ी देर छोड़ दें। ब्रेड आपका सारा स्मेल को एब्जॉर्ब कर लेगा और आपके चावल यूजफुल यूजफुल हो जाएंगे, है ना। आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं पुलाव वगैरह में। तो आपको कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा। मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है कि आपको पसंद आए। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और मुझे सपोर्ट करते रहिए। सब्सक्राइब कीजिए, औरों से भी शेयर कीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स में, और अपना साथ बनाए रखिए। बस thank you so much, thank you for watching. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, फिर मिलेंगे अगले वीडियो।